BJP के पीएम पद के उम्मीदवार नरेंद्र मोदी भले ही इन दिनों देश में अपनी लहर होने का दावा कर रहे हों, लेकिन गुजरात के दंगों का सवाल पिछले बारह सालों से लगातार उनका पीछा कर रहा है। बार बार उनसे इन दंगों पर माफ़ी मांगने की मांग होती रही है, लेकिन लगता है मोदी इसके लिए तैयार नहीं है। टीवी नाइन चैनल को दिए इंटरव्यू में जब मोदी से माफ़ी के बारे में सवाल किया गया तो वो सवाल टाल गए और उल्टे कांग्रेस को अपने पापों का लेखा जोखा देने की नसीहत देने लगे।
मेरे पास तो कभी कांग्रेस के लोग मिलने नहीं आए, न ही मेरे साथ ऐसी कोई बात की है।
लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में भाषणों में तो ये पूछ रहे कि माफी मांगना चाहिए मोदी जी को।
कांग्रेस के लोग अपने पाप का पहले हिसाब लगाएँ, फिर औरों का हिसाब मांगे।
इस इंटरव्यू में मोदी कई मसलों पर खुलकर बोले। जब उनसे उमा भारती के इस बयान पर सवाल पूछा गया कि बीजेपी की सरकार बनी तो रॉबर्ट वाड्रा को जेल भेजा जाएगा तो मोदी ने साफ़ कहा कि किसी पर बदले की भावना से कार्रवाई नहीं की जाएगी। 2014 के चुनाव को व्यक्ति केंद्रित होने से इनकार करते हुए मोदी ने दावा किया कि एनडीए 300 सीटें जीतेगा। टीवी नाइन के अलावा मोदी ने न्यूज़ एजेंसी एएनआई को भी इंटरव्यू दिया, जिसमें उन्होंने इस आरोप को खारिज किया कि मुसलमानों को उनसे डर लगता है।
मेरी प्राथमिकता है उनके दिलों को जीतना, और जैसे ही वो मुझे रूबरू में जानेंगे, not through media, not through my opponents, सीधा सीधा जब मोदी को जानेंगे तो वो लोग मुझे इतना प्यार करेंगे, उतना प्यार करेंगे जितना शायद उन्होंने अब तक किसी राजनेता को नहीं किया होगा।
इंटरव्यू में मोदी ने दावा किया कि आम चुनाव में कांग्रेस अपने इतिहास का सबसे खराब प्रदर्शन करने जा रही है। गुजरात में महिला जासूसी केस के सवाल पर मोदी ने राहुल गांधी पर इस मुद्दे पर राजनीति करने का आरोप लगाया।
ये विषय ऐसा है जिसको राजनीतिक छींटाकशी से दूर रखना चाहिए। विमेन डिग्निटी ये हमारी प्रायोरिटी होनी चाहिए। न मुझे इसके विषय में कांग्रेस को गाली गलौज करना चाहिए, न ही मुझे राहुल गांधी को गाली गलौज करना चाहिए।
इंटरव्यू में मोदी भले गुजरात दंगों के बारे में माफ़ी मांगने से बचते दिखे, लेकिन विरोधियों को तो हमला करने का एक और हथियार मिल गया।
मोदी जी वो हैं जो माफी के नाम से भागते हैं, जो इस देश में साबित करना चाहते हैं कि डिक्टेटर कभी माफी नहीं मांगते।
श्री नरेन्द्र मोदी का इमरजेंसी दंगे से शुरू हुआ है, इसलिए दोनों ही बराबर के गुनहगार हैं और दोनों को ही राष्ट्र से माफी मांगनी चाहिए और मुल्क को आश्वासन देना चाहिए कि आने वाले समय में वो इस तरह की गलती फिर नहीं दोहराएँगे।
गुजरात दंगों के मामले में मोदी हमेशा से विपक्ष के निशाने पर रहे हैं और लाख कोशिशों के बाद ये भूत उनका पीछा नहीं छोड़ रहा। यही नहीं, मोदी जब जब इस सवाल पर कुछ बोलते हैं, नया विवाद शुरू हो जाता है। हालाँकि मोदी का दावा है कि जनता की अदालत में वो इस मामले में बरी हो चुके हैं, लेकिन इस मामले में अभी ऊपरी अदालत का फैसला आना है, जिसके बाद ही कुछ अंतिम राय बनेगी। Bureau report, DD news.